आए देखते लिए टीव नियूज सुभा हम माइनारिटी मिनिस्टर से मुलाखाद किये हैं और जॉइंट एक्षिन कमिटी और तारीख मुस्लिम शबान के साथी सेकेटेरियट मसाजित के सलसले में उसके फांडिशन स्टोन के तालुख से और तफसीलात पर बात चीत हुई है मानारिटी मिनिस्टर से और तारीख के सलसले में हमने कहा कि पांच एपरिल मुनासिब तारीख रहेगी पांच एपरिल तक आप फांडिशन स्टोन रख दें तो परशांद रेड़ी जो रोड एन बिल्डिंग के मिनिस्टर है उन से मानारिटी मिनिस्टर ने रापता पैदा किया लेकिन वो कुछ दुसरे दौरे पर गएवे हैं तो हम भी उन से मुलाखात करना चाह रहे थे क्योंकि रोड एन बिल्डिंग मिनिस्टर के तहत ये कंस्ट्रिक्शन हो रहा है और परशंद रेड़ी साब से भी तारीख हम तेह करना चाह रहे थे तो वो इस वक्त अवेलेबल नहीं है बरहाल हमने कहा है कि पांच अपरिल तक के समझे कि फांडिशन स्टोन डग दिया जाए और मिनिस्टर साहब का भी ये वाज़न था कि हम जरूर जल से जल रख देंगे और उसके लिए समझे कि चीफ मिनिस्टर साहब भी बहराल इसको जल से जल खतम करना चाह रहे हैं तो ये समझे कि दरसल आज आने का मकस्द ये था कि इसमें मजीद कोई डिले न हो और सेकेटरियेट मसाज़ित का मसला जल से जल हल हो जाए ठेक है एसेंबली में समझे कि मिनिस्टर साहर ने और खुछ चीफ मिनिस्टर ने बात की है हम उसका बहराल खेर मगदम करते हैं जाइंट अक्शन कमेटी ने समझे के एक बड़ी जिद्ज़ध सेकेटरियेट मसाज़ित के रिस्टोरेशन के लिए रिबिल्ड के लिए बड़ी जिद्ज़ध की है सब के सामें ये बात आया है और बहुत से समझे के फोन और मुस्तखल दबाओ जाइंट एक्शन कमेटी पर है के बही मसाज़ित का संग्य बनियाद कब रखा जाएगा तो उसी कनिक्शन में आज हम यहां माइनियर्टी मिनिस्टर के पास आये थे बहुत अच्छे पराए में गुफतगू रही दूसरे मुस्लिम मसाइल और माशी समझे के अपलिफमेंट पर और पिर कुछ कम्प्योटर ट्रेनिंग सेंटर्स पर भी मिनिस्टर साहब से तफसीली गुफतगू रही है बरहाल सेकुलरिजम पांच तारीख अभी तारीख पूरी तैय नहीं हुए क्योंके परशान्द रेड़ी साहब अविलेबल नहीं है क्योंके वो रोड एन बिल्डिंग के मिनिस्टर और महमुद अली साहब से भी वो समझे के मश्वरा कर लेंगे तो ये तीनों मिनिस्टर्स बात कर लेंगे बात करके तारीख तैय की जाएगे हमारी तरफ से जो बात हमने की है के पांच तारीख को समझे के संगे बनियाद रख दिया जाए इतवार आ रहा है क्योंके फ्राइडे गुट फ्राइडे भी है अब उसके बाद रमजान बहुत खरीब हो जाता है तो बरहाल इस बात को उन्होंने कंसिडर किया है कि ठीक है मैं बात कर लोंगा और फिर हमने कहा कि वह टोटल डायमेंशन हमको चाहिए तो वो डायमेंशन भी लेने के लिए परशांद रेड़ी साहब को उन्होंने फोन किया तो इस वक्त वो समझे के अवेलेबल नहीं है बाहर दोरे पर हैं तो डायमेंशन भी हम लेंगे और देखेंगे किस तरह से कैसे समझे के बन रहा है तो ये दो चीज़ों पर बात भी और उमीद है कि रमजान से पहले फांडेशन स्टोन की तखरीब रख दी जाएगी आज़ा चाहिए प्राइबल ये ये पार प्राइबल नहीं है not in Kamp's success is falling 9 times getting up 10 some people dream of success others put their heart and soul into working for it all Snoxus